नमस्कार दोस्तों दोस्तों मेरे चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके सामने इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा मंत्र कितने प्रकार के होते हैं। आए दिन हम अपने जीवन में किसी न किसी मंत्र का उच्चारण जरूर कर रहे होते हैं। आइए जानते हैं कितने तरह के होते हैं मंत्र और किस मंत्र से मिलता है बेहतर फल। सनातन संस्कृति के धर्म शास्त्रों में मंत्रों का काफ़ी गुणगान किया गया है। मंत्रों को देववाणी बताकर उसके जाप से जीवन के उत्थान की बात कही गई है। शास्त्रों में कहा गया है कि मनः तारयति इति मंत्रः, अर्थात मंत्रों में वह शक्ति होती है कि वो मानव को तार देते हैं। हर देवी देवता के अपने मंत्र होते हैं और उनके स्मरण मात्र से मानव के उन्नति और उनकी सफलता के द्वार खुलते हैं। आगे बढ़ने से पहले कृपया मेरी वीडियो को Like कीजिए, मेरे चैनल को Subscribe करते हुए बेल आइकन को हिट कीजिए, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। मंत्रों को मुख्यतः तीन प्रकार से श्रेणीबद्ध किया गया है: वैदिक मंत्र, तांत्रिक मंत्र, shabar Mantra. वैदिक मंत्र मंत्र की यदि धार्मिक कर्मकांड में बात की जाए तो सबसे पहले वैदिक मंत्रों की बात होती है। मान्यता है कि वैदिक मंत्रों को सिद्ध करने में काफ़ी समय लगता है, लेकिन वैदिक मंत्रों की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यदि उनको एक बार सिद्ध कर लिया जाए तो वे फिर कभी नष्ट नहीं होते हैं। मानव जीवन में उनका प्रभाव सदैव बना रहता है। जिस किसी भी मनुष्य ने अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए वैदिक मंत्रों को सिद्ध कर लिया है तो उनकी जिंदगी में उस मंत्र का प्रभाव हमेशा बना रहता है। तांत्रिक मंत्र वैदिक मंत्रों को सिद्ध करने में जहां कड़ी मेहनत और ध्यान की जरूरत होती है, वहीं तांत्रिक मंत्र वैदिक मंत्र की अपेक्षा जल्दी सिद्ध हो जाते हैं और अपना फल भी मानव को जल्दी दे देते हैं। लेकिन तांत्रिक मंत्र जितनी जल्दी सिद्ध होते हैं उतनी ही जल्दी उनका प्रभाव भी समाप्त हो जाता है। यानी जितनी जल्दी तांत्रिक मंत्र अपना असर दिखाते हैं उनकी शक्ति भी उतनी जल्दी क्षीण हो जाती है। तांत्रिक मंत्रों का प्रभाव वैदिक मंत्रों की अपेक्षा कम समय तक बना रहता है। shabar Mantra वैदिक और तांत्रिक दोनों मंत्रों से shabar Mantra अलग होते हैं। shabar Mantra बहुत ही जल्दी सिद्ध हो जाते हैं, यानी वह जातक को अपना प्रभाव जल्दी देते हैं। ये मंत्र अति शीघ्र सिद्ध होते हैं, इसलिए इनका प्रभाव भी ज़्यादा देर तक नहीं रहता है और जल्दी ही इनका प्रभाव नष्ट हो जाता है।